हेलो दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। हम लोग पढ़ रहे थे NCERT Class 12 के हर NCERT के समाकलन के एक्सरसाइज हम लोग 7.4 में 18 क्वेश्चन तक पढ़ लिए थे। आज उसी के आगे हम लोग पढ़ने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 19। 19 नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या दे रहा है। 19 नंबर दे रहा है integration seven six x plus seven, six x plus seven upon under root आपको दिया गया है x minus five, x minus four, x minus five और x minus four d x. इसको करेंगे five x plus seven upon इंटीग अंडर रूट, इसका गुणा करेंगे, इसमें ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एक्स का पाँच में गुणा करेंगे माइनस फाइव एक्स, माइनस चार का एक्स में गुणा करेंगे माइनस चार एक्स, माइनस माइनस प्लस चार पंचे बीस डी एक्स। ये आपका आ जाएगा five x plus seven upon under root x square minus पाँच चार नौ एक्स प्लस बीस डी एक्स। जब बताया था अभी कल एक क्वेश्चन एटीन नंबर बताया था कि अगर इसका अवकलन करने पर ये ना आए तो क्या करते हैं हम लोग, मान लेते हैं माना ये five x plus seven equal क्या मान लेते हैं, ये x square minus nine x plus बीस a equal a d upon d x, मतलब इसका अवकलन करेंगे प्लस बी, ये आएगा फाइव एक्स प्लस सेवन, इसका अवकलन जब करेंगे तो आएगा two x minus nine x का होता है वन, ये हो जाएगा जीरो प्लस बी, तो ये आएगा पाँच x plus seven equal to a x minus nine a plus b. ये आएगा फाइव एक्स, इसकी कंपेयर करेंगे दोनों पक्षों की तुलना करने पर, दोनों पक्षों की तुलना करेंगे, जब तुलना करेंगे तो देखेंगे x के आगे इधर दे रहा है टू ए, इसमें x के आगे दे रहा है पाँच, तो a इक्वल आ जाएगा फाइव बाई टू। इसके बाद इसको देखेंगे तो ये बिना x वाला ये इतना दे रहा है minus nine a plus b, और इसमें बिना x वाला दे रहा है सेवन। ए की वैल्यू रखेंगे, ए की जगह रखेंगे पाँच बटे दो, तो ये हो जाएगा nine into five by two, और प्लस ये दे रहा है बी इक्वल सेवन, तो प्लस के बी इक्वल सेवन, ये हो जाएगा नौ पना पैंतालीस बटे दो प्लस बी बराबर सात, तो बी इक्वल आएगा सेवन प्लस पैंतालीस बटे दो, बी इक्वल दो एलसीएम लेंगे सात दूनी चौदह प्लस पैंतालीस, तो बी इक्वल जो आएगा वो आ जाएगा नौ और ये आ जाएगा उनसठ, फिफ्टी नाइन बाई टू। ये आ गया आपका किसका मान, बी का मान।
थोड़ा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे सिक्स एक्स था तो यहाँ पे सिक्स रहेगा, सिक्स, ये सिक्स आएगा, ये सिक्स रहेगा, ये यहाँ सिक्स रहेगा, तो ये सिक्स आएगा, यहाँ पे सिक्स आएगा, डिवाइड करेंगे ए बराबर आएगा तीन, यहाँ तीन रखेंगे, जब यहाँ पे तीन रखेंगे तो minus nine into three plus b equal seven, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस उस तरफ जाएगा जुड़ जाएगा, तो बी इक्वल आएगा सेवन प्लस ट्वेंटी सेवन, तो बी इक्वल आ जाएगा थर्टी फोर। ये आ गया बी का मान। अब क्या करेंगे अतः, अब देखो इसके पूरे के बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं, ये पूरा सिक्स एक्स प्लस सेवन की जगह ये लिख सकते हैं, तो ये पूरा लिख देंगे तो आएगा क्या यहाँ पे ए, ए की वैल्यू रखेंगे कितनी आई थी तीन, three integration two x minus nine, तो two x minus nine upon पूरा ये अंडर रूट वाला under root x square minus nine x plus बीस डी एक्स। फिर क्या दे रहा है, फिर था प्लस के बी, तो प्लस और बी की वैल्यू आई है थर्टी फोर, तो इस थर्टी फोर को बाहर इंटीग्रेशन वन अपॉन पूरा ये लिख देंगे x square minus nine x plus twenty d x. इसमें देखते हैं अगर इसको हम टी मान लें तो इसका अवकलन जो आएगा वो ये आ जाएगा ऊपर वाला, तो क्या करेंगे इसको टी मान लेंगे, माना x square minus nine x plus twenty equal t के अवकलन करेंगे इसका। जब अवकलन करेंगे तो हम लोग क्या देखेंगे अवकलन करने पर कि ये आएगा टू एक्स, ये आएगा माइनस नाइन और डी एक्स बराबर डी टी के, तो ये पूरा हट जाएगा और इसकी जगह पर क्या लिख देंगे डी टी लिख देंगे, तो आएगा three integration d t upon ये हो जाएगा रूट टी क्योंकि टी लगा है, इतने बराबर टी हो जाएगा, ये रूट है ये रूट प्लस थर्टी फोर। इसमें कुछ इसको अवकलन करने पे ऊपर कुछ आएगा नहीं क्योंकि ऊपर एक दे रहा है। क्या करेंगे इसको पूर्ण वर्ग बना देंगे और पूर्ण वर्ग बनाने के लिए कंप्लीट स्क्वायर बनाने के लिए बताया था एक्स के आगे वाला लेते हैं, दे रहा है नौ, नौ में भाग देते हैं दो का, इतने का स्क्वायर जोड़ेंगे इतने का स्क्वायर घटाएंगे, तो प्लस के नाइन बाई टू का स्क्वायर जोड़ेंगे और ये दे रहा था माइनस नाइन एक्स प्लस ये ट्वेंटी, तो जितना जोड़ा गया उतना ही घटाएंगे, तो ये घटाएंगे नौ का स्क्वायर नौ नौ इक्यासी बटे दो का स्क्वायर चार इंटू डी एक्स। ये थ्री इंटीग्रेशन ये ऊपर जाएगा माइनस के एक बटे दो d x d t plus thirty four integration one upon ये जो बनेगा वो फार्मूला बन जाएगा किसका, under root एक्स स्क्वायर ये ए माइनस बी का स्क्वायर मतलब एक्स यहाँ बताया था जो चिन्ह होता है वही चिन्ह लेते हैं, बी की जगह रखते हैं ये नाइन बाई टू का होल स्क्वायर। बीस चौको अस्सी के अस्सी भी इक्यासी जाएंगे या इक्यासी में अस्सी जाएंगे, बचेगा एक बटे चार, एक बटे चार का मतलब एक बटे दो डी एक्स। इसको करेंगे थ्री, इसकी पावर एक जोड़ेंगे तो माइनस एक बटे जो भी एक जोड़ेंगे तो एक बटे दो आएगा, नीचे एक बटे दो आएगा, प्लस ये थर्टी फोर। ये फार्मूला बन गया लॉग का। तो ये फार्मूला किसका है, ये फार्मूला बन रहा है आपका लॉग का कि लॉग एक्स बताया थे कल फार्मूला लॉग एक्स, एक्स की जगह दे रहा है x minus nine by two और प्लस अंडर रूट ए इसको x square minus a square, तो ये पूरा लिख देंगे एक्स माइनस नौ बटे दो का स्क्वायर और माइनस एक बटे दो का स्क्वायर इंटू डी एक्स। ये जाएगा तीन दूनी आ जाएगा छः, ये आ जाएगा अंडर रूट टी, टी की वैल्यू रखेंगे, दे रहा है x square minus nine x plus बीस, x square minus nine x plus बीस प्लस थर्टी फोर लॉग ये आपका यही रहेगा x minus nine by two plus ये जो पूरा था वो इसके बराबर था, तो ये आ जाएगा under root x square minus nine x plus twenty plus c, और ये हमारा क्या आ गया, आंसर आ गया इस प्रकार क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का। क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं ट्वेंटी की और ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन ये दे रहा है, इसको देखो कैसे सॉल्व करते हैं। इसमें माना बिल्कुल उसी तरीके, क्योंकि इसका अवकलन करेंगे ऊपर वाला आएगा नहीं, तो इसका तरीका वही होता है कि इसको मानेंगे four x minus x square बराबर a d upon d x x, ये जो पूरा दिया गया ये दे रहा है four x minus x square plus मान लेते हैं बी के, तो ये आ गया four x minus x square equal a. इसका जब अवकलन करेंगे तो पता है कि एक्स का होता है वन, चार में गुणा करेंगे वन का तो आएगा चार, या फोर ये आ जाएगा माइनस के घात आगे पावर आगे एक पावर कम प्लस बी, तो four x minus x square इसका अंदर गुणा करेंगे आएगा four a minus two a x plus b, four x minus x square. अब इसकी क्या करेंगे, दोनों पक्षों की हम लोग तुलना करेंगे, तो दोनों पक्षों की तुलना करने पर, दोनों पक्षों की तुलना करने पर जब तुलना करेंगे तो तुलना जब करेंगे तो इसमें x के आगे दे रहा है माइनस टू ए, ये इतने बराबर मानेंगे x प्लस टू और ये भी है x प्लस टू।
तो इसमें x के आगे दे रहा है माइनस टू है, इसमें x के आगे दे रहा है वन, तो ये आ गया वन, तो a बराबर आएगा minus one by two. B मानेंगे, अब इसको मानेंगे, ये लेंगे फोर ए प्लस बी, बिना x वाला है, इसमें दे रहा है टू, तो ये हो जाएगा फोर इंटू ए की वैल्यू रखेंगे minus one by two plus B equal to, दो से काटेंगे दो दूनी चार, माइनस के दो प्लस बी बराबर दो, ये दो उस तरफ जाएगा प्लस का हो जाएगा, आ जाएगा चार, तो बी का मान भी आ गया। इसके बाद क्या करेंगे, अब इसकी वैल्यू रखेंगे, तो ये इतने बराबर एक्स प्लस टू बराबर इतने था, तो यहाँ पे रखेंगे। तो बता चुके हैं कैसे करते हैं। एक्स का मान, ए का मान रखेंगे माइनस एक बटे दो, ये रखते हैं कि फोर माइनस टू एक्स, तो four minus two x upon पूरा ये under root four x minus x square d x plus ये बी की वैल्यू रखेंगे चार, वन अपॉन फिर यही पूरा under root four x minus x square d x equal minus one by two. अब देखो इसमें क्या करेंगे, इसको टी मानेंगे तो ये ऊपर वाला आ जाएगा, तो क्या करेंगे, माना four x minus x square equal t के, तो ये आएगा, इसका अवकलन करेंगे आएगा four minus two x d x equal d t के, तो बस four minus two x d x की रख देंगे डी टी, तो minus one by two d t upon इसकी जगह रखेंगे टी, तो अंडर रूट हो जाएगा one upon two plus four, इसको बदलेंगे पूर्ण वर्ग में। पूर्ण वर्ग के बनने के लिए हमने बताया था इसमें माइनस ये प्लस का होना चाहिए, तो इसमें माइनस कॉमन लेंगे तो आएगा एक्स स्क्वायर, ये आएगा माइनस के फोर एक्स, माइनस के फोर एक्स प्लस वाला, इसमें हम क्या करें, दो का स्क्वायर जोड़ दें, तो हमें दो का स्क्वायर ही क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा d x. Minus one by two, ये पावर ऊपर जाएगी तो टी की power minus one by two d t plus ये आएगा four one upon under root, ये बनेगा क्या एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर और ये माइनस दो का square d x minus one by two, इसको सॉल्व करेंगे तो टी की पावर माइनस एक बटे दो में जब एक जोड़ेंगे तो प्लस का आएगा ऊपर एक बटे दो, नीचे आएगा एक बटे दो plus four integration one upon, इसमें माइनस का अंदर गुणा करेंगे तो ये प्लस का दो का स्क्वायर हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा एक्स माइनस दो का होल स्क्वायर डी एक्स। ये बन गया हमारा साइन वाला formula and one upon under root a square minus x square का। ये दो से दो कट गया, ये आया माइनस के एक बटे दो पावर का मतलब अंडर रूट और टी की का मतलब है four x minus x square plus four, ये बन गया sine inverse x upon a का, एक्स की जगह दे रहा है एक्स बटे दो, ए की जगह दे रहा है दो प्लस सी, और ये हमारा क्या आ गया ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन का आंसर आ गया।
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की ओर। देखते हैं ट्वेंटी वन नंबर क्या दे रहा है। ट्वेंटी वन नंबर दे रहा है इंटीग्रेशन एक्स प्लस दो बटे under root x square plus two x plus three, x square plus two x plus three d x. देखो इसको करेंगे तो इसमें देखेंगे तो ये ऊपर वाला तो आ नहीं रहा है, तो क्या करेंगे, माना एक्स प्लस दो इक्वल वही तरीका a d upon d x, x square plus two x plus three plus b, तो x plus two equal a, इसका करेंगे आएगा two x plus two plus b. आगे सॉल्व करेंगे एक्स प्लस टू इक्वल आएगा two a x plus two a plus b. तुलना करेंगे दोनों पक्षों की, जब दोनों पक्षों के कोफिशिएंट या गुणांक की तुलना करेंगे तो तुलना करने पर x के आगे आ रहा है टू ए, इसमें x के आगे आ रहा है वन, तो a बराबर आएगा वन बाई टू। इसके बाद ये बचा, ये आ रहा है टू ए प्लस बी, इसमें बिना x का है दो, टू इंटू ए की वैल्यू रखेंगे one by two plus b बराबर दो, दो से दो कट गया, एक प्लस का उस तरफ जाएगा घट जाएगा, तो बी बराबर आएगा वन। सॉल्व करेंगे इसको, अतः इसकी जगह पूरे की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, a two x plus two, तो ए की वैल्यू रखी कितनी, दो, एक बटे दो, तो एक बटे दो को बाहर कर दो, इंटीग्रेशन, फिर ये आएगा टू एक्स प्लस टू, तो two x plus two upon under root ये पूरा मान x square plus two x plus three d x plus b, b की जगह रखेंगे one, one upon under root x square plus two x plus three d x. इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे वन अपॉन टू, इसमें मान लेंगे माना x square plus two x plus three equal t के, इसको हमने ये मान लिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर का अवकलन टू एक्स, इसका आएगा टू और डी एक्स बराबर डी टी, इसका हो जाएगा जीरो। अब क्या करेंगे, इसकी जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, डी टी, तो one upon two d t upon ये पूरा टी माना है तो root t plus integration one upon under root ये x square plus two x, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू एक्स, तीन था तीन में एक ये लिख दिया तो यहाँ पे बचेगा दो, और दो को लिख सकते हैं रूट टू का होल स्क्वायर डी एक्स, तो आएगा वन अपॉन टू और ये आ जाएगा ऊपर जाएगा टी की पावर माइनस एक बटे दो d t plus one upon under root ये जो बन जाएगा वो बनेगा एक्स प्लस वन का whole square plus root two का whole square d t d x.
इसको जब सॉल्व करेंगे घात एक जोड़ेंगे तो आएगी एक बटे दो, नीचे एक बटे दो प्लस ये बन रहा है one upon under root x square plus a square का फार्मूला, ये होता है लॉग एक्स, एक्स की जगह दे रहा है x plus one plus under root x square plus इसका स्क्वायर करेंगे आएगा दो प्लस सी। तो ये एक बटे दो से एक बटे दो कट गया, इसका मतलब अंडर रूट टी की वैल्यू रखेंगे दे रहा है x square plus two x plus three plus log x plus one plus ये जो पूरा था वो इससे बना था, तो इस पूरे की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं x square plus two x plus three और प्लस के सी। और ये हमारा क्या हुआ, इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आंसर आ गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग बाईस की ओर, देखते हैं twelve number question, twenty two question number question क्या दे रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस, जो बाईस नंबर क्वेश्चन है वो कह रहा है integration x plus three, integration x plus three upon x square minus two x minus five, x square minus two x minus five d x. इसको फिर से हम लोग चेक करेंगे क्या इसका अवकलन करने पे ये आ रहा है, तो इसका अवकलन आएगा टू एक्स माइनस टू, जो कि ऊपर वाले के इक्वल नहीं आ रहा है। तो इसको क्या करेंगे, वही तरीका कि माना x plus three equal a d upon d x, x square minus two x minus five और प्लस के b, x plus three equal a, ये आएगा two x minus two plus b. तो एक्स प्लस थ्री इक्वल आएगा, इसका जब अंदर गुणा करेंगे तो आएगा ये two a x minus two a plus b. तुलना करेंगे दोनों पक्षों की, जब तुलना करेंगे तो इसमें एक्स के आगे दे रहा है टू ए, इसमें एक्स के आगे दे रहा है वन, तो ए इक्वल आ गया वन बाई टू। बिना एक्स का दे रहा है इसमें minus two a plus b equal, इसमें बिना एक्स का दे रहा है तीन, तो माइनस टू इंटू ए की वैल्यू रखेंगे एक बटे दो प्लस बी इक्वल तीन, दो से दो कट गया, माइनस वन बचेगा plus b equal three, minus one उस तरफ जाएगा प्लस का हो जाएगा तो हो जाएगा प्लस के चार, तो बी इक्वल आ गया प्लस के फोर। वैल्यू रखेंगे अतः इसको सॉल्व करेंगे तो ए, ए की जगह रखेंगे एक बटे दो, क्या आया था टू एक्स माइनस टू, तो two x minus two upon में यही पूरा रखेंगे x square minus two x minus five d x plus b दे रहा है, बी की जगह फोर अपॉन वन अपॉन, फिर इसको रखेंगे x square minus two x minus five d x. अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो देखेंगे क्या कि इसको मानने पे ये आ रहा है, तो माना X square minus two x minus five equal t. इसका अवकलन करेंगे तो अवकलन करने पे देखेंगे क्या आएगा, अवकलन करेंगे तो आएगा two x minus two d x बराबर डी टी। अब ये और ये सेम है तो इस पूरे की जगह हम लोग ये डी टी लिख सकते हैं, तो यहाँ लिख देंगे डी टी, तो one upon two d t upon ये बचा नीचे टी, फिर प्लस के फोर इंटीग्रेशन, इस वाले को पूर्ण वर्ग बनाएंगे तो पूर्ण वर्ग बनाने के लिए बताया था एक्स के आगे जो दिया गया तो होता है उसमें भाग देते हैं, तो इसमें भाग देंगे बस दो में बचेगा वन, वन का स्क्वायर जोड़ेंगे, वन का स्क्वायर घटाएंगे, तो एक्स स्क्वायर प्लस वन का square minus two x minus five, और जब एक जोड़ा है तो एक घटाएंगे, d x equal one upon two, ये हो जाएगा लॉग टी प्लस फोर, और ये आएगा वन अपॉन ये एक्स माइनस वन का स्क्वायर माइनस सिक्स, सिक्स का मतलब रूट इतने का स्क्वायर डी एक्स। ये करेंगे one upon two log t, t की वैल्यू रखेंगे, टी बराबर था कितना x square minus two x minus five plus four. ये फार्मूला बन गया क्या आएगा लॉग का वन अपॉन टू ए, तो ए की जगह दे रहा है root six log x minus a, तो एक्स की जगह दे रहा है x minus one into root six minus root six upon x minus one plus a, तो प्लस के रूट सिक्स और प्लस सी। ये हमारा आंसर आ गया ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन का। और इसमें दो से काट देंगे तो दो दूनी चार, one upon two log x square minus two x minus five plus two upon root six log x minus one minus root six upon x minus one plus root six plus c. यही हमारा क्या है इस क्वेश्चन का आंसर है। और इस प्रकार हमारा क्वेश्चन नंबर जो ट्वेंटी टू था वो भी कंप्लीट हो गया। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री की ओर। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहे होंगे। जिसको भी समझ में नहीं आ रहा है, एक बार में नहीं आ रहा है, तो वो वीडियो को क्या करेंगे, रिवर्स करके उसी क्वेश्चन को दोबारा से देखेंगे, समझ में ज़रूर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं ट्वेंटी थ्री की ओर। ट्वेंटी थ्री नंबर देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। पीछे की तरीके क्वेश्चन है, पिछले क्वेश्चनों की तरीके दे रहा है five x plus three upon under root दे रहा है x square four x square plus four x plus ten. क्या करेंगे, वही तरीका, इसका अवकलन करने पे ऊपर वाला आ नहीं रहा है तो क्या करते हैं, मान लेते हैं, माना x square plus four x plus ten equal t के करेंगे इसका अवकलन। जब अवकलन करेंगे, अरे क्या कर रहा है, इसको मानेंगे क्या इसके बराबर five x plus three equal a d upon d x x square plus four x plus ten plus b के। तो ये आ गया फाइव एक्स प्लस थ्री इसका हम लोग क्या करेंगे, अवकलन करेंगे। जब इसका अवकलन करेंगे तो ये क्या आएगा, टू एक्स प्लस फोर और प्लस के बी, तो five x plus three equal अंदर गुणा करेंगे ए का, ए का जब अंदर गुणा करेंगे तो आएगा two a x plus four a और प्लस का क्या हो जाएगा बी। तुलना करेंगे, जब दोनों पक्षों की तुलना करेंगे तो इसमें एक्स का गुणांक है टू ए, इसमें एक्स का है पाँच, तो ए बराबर जो आया वो आया पाँच बटे दो। इसमें बिना एक्स का दे रहा है फोर ए प्लस बी, इसमें बिना एक्स का दे रहा है तीन, तो फोर ए की जगह रखेंगे पाँच बटे दो प्लस बी इक्वल थ्री, दो से काटेंगे दो बार जाएगा, पाँच दूनी दस, दस उस तरफ जाएगा, तीन माइनस दस तो बी बराबर आएगा माइनस के सेवन। वैल्यू रखेंगे, यहाँ से सॉल्व करेंगे तो आएगा ए, ए की जगह रखेंगे पाँच बटे दो, इंटीग्रेशन ये two x plus four upon पूरा ये रख देंगे under root x square plus four x plus ten d x plus minus के साथ है माइनस के रख देंगे बी की जगह पे, फिर इतने से भाग देंगे one upon under root x square plus four x plus ten d x. अब देखेंगे अगर इसको हम टी मान लें तो इसका अवकलन ये आ जाएगा, तो माना x square plus four x plus ten equal t के अवकलन करेंगे इसका, जब इसका अवकलन करेंगे तो इसका आ जाएगा टू एक्स प्लस इसका आएगा फोर, टेन का हो जाएगा जीरो डी एक्स बराबर डी टी के। तो इतना पूरा हटा के इसकी जगह हम लोग क्या लिख देंगे, डी टी लिख देंगे, तो ये आ जाएगा ऊपर डी टी पाँच बटे दो डी टी अपॉन ये टी माना था तो ये under root t minus seven one upon इसको पूर्ण वर्ग बनाएंगे तो एक्स के आगे दे रहा है चार, चार में दो का भाग देंगे बचेगा दो, तो दो का स्क्वायर जोड़ना है और दो का स्क्वायर घटाना है, तो एक्स स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस फोर एक्स और प्लस दस, फिर दो का स्क्वायर घटाएंगे मतलब चार घटा देंगे, ये आ गया पाँच बटे दो, ऊपर जाएगा टी की पावर माइनस एक बटे दो d t minus seven upon under root ये आएगा क्या एक्स प्लस दो का होल स्क्वायर प्लस सिक्स और सिक्स का मतलब रूट सिक्स का होल स्क्वायर डी एक्स, ये आ गया पाँच बटे दो। अब इसको करेंगे इसका समाकलन, इसमें घात में माइनस एक बटे दो में एक जोड़ेंगे तो आएगा प्लस के एक बटे दो, नीचे प्लस का एक बटे दो माइनस सेवन, ये बन गया लॉग का फार्मूला, तो होता है लॉग एक्स, एक्स की जगह पर दे रहा है x plus two plus under root a x square, तो एक्स प्लस दो का स्क्वायर प्लस होता है बी स्क्वायर ए स्क्वायर, तो ये मतलब रूट सिक्स का स्क्वायर आ जाएगा सी, सिक्स प्लस सी, ये दो से दो कट गया, ये आ गया पाँच, एक बटे दो का मतलब अंडर रूट टी, टी की वैल्यू कितनी थी, टी बराबर था x square plus four x plus ten, तो आ जाएगा x square plus four x plus ten minus seven log x plus two plus ये जो पूरा था वो किससे बना है, इससे x square plus four x plus ten से, तो इसकी जगह लिख देंगे x square plus four x plus ten और प्लस सी, और ये हमारा हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर।
बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की ओर। क्वेश्चन नंबर देखते हैं twenty four. Twenty four number जो क्वेश्चन दे रहा है वो आपका दे रहा है x is one upon x square plus two x plus two, x square plus two x plus two d x. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, पूर्ण वर्ग बनाएंगे। इसमें यहाँ पे दे रहा है दो एक्स के आगे दो का भाग देंगे बचेगा वन, तो हमें क्या करना है, वन का स्क्वायर जोड़ना है और वन का स्क्वायर घटाएंगे, मतलब एक घटा देंगे, ये बचेगा दो में एक जाएगा एक। अब इसको बाद में लिख देंगे एक्स प्लस वन का whole square, one upon one plus x square होता है टेन इनवर्स एक्स का, एक्स की जगह पर दे रहा है x plus one plus c. और ये हो गया क्वेश्चन नंबर आपका कौन सा, ट्वेंटी फोर। बढ़ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर बढ़ते हैं। ट्वेंटी फाइव देखते हैं क्या दे रहा है। Question number twenty five, twenty five number जो क्वेश्चन है वो दिया गया है integration one upon under root nine x minus four x square d x. देखो इसको कैसे करते हैं, तो वन अपॉन अंडर रूट सबसे पहले तो यहाँ पे प्लस होना चाहिए एक्स स्क्वायर वाला, तो इसमें माइनस कॉमन लिया, तो जब माइनस कॉमन लिया तो प्लस के फोर एक्स स्क्वायर, ये बचेगा माइनस के नाइन एक्स डी एक्स। दूसरी चीज़ आपको बताई थी कि यहाँ पे केवल एक्स होना चाहिए, तो चार को क्या करेंगे, बाहर कॉमन लेंगे, तो जब चार कॉमन लेंगे तो ये माइनस चार हो जाएगा। जब चार कॉमन लेंगे मतलब चार का इसमें भाग देंगे, तो भाग देंगे तो ये बचेगा एक्स स्क्वायर, इसमें बचेगा nine by four x d x. अब बताया था क्या करते हैं, जितना यहाँ पे दिया गया होता है एक्स का गुणांक उसमें दो का भाग देते हैं, जितना आता है उसका स्क्वायर जोड़ते हैं, उसका स्क्वायर घटा देते हैं। तो नाइन बाई एट का स्क्वायर जोड़ेंगे और नाइन बाई एट का स्क्वायर घटाएंगे, तो अंडर रूट माइनस के four x square minus plus nine by eight का स्क्वायर जोड़ दिया, minus nine by four x और नाइन बाई एट का स्क्वायर घटा देंगे d x. Integration one upon under root ये जो बनेगा माइनस चार ए स्क्वायर, यहाँ पे बताया था माइनस होता है तो ए माइनस बी का फार्मूला बनता है, बी की जगह ये नाइन बाई एट का स्क्वायर माइनस ये नाइन बाई एट का स्क्वायर डी एक्स।
Integration one upon under root minus ये चार को लिख सकते हैं रूट टू, तो ये बाहर हो गया, माइनस का अंदर गुणा करेंगे तो ये वाला प्लस का आ जाएगा नाइन बाई एट का स्क्वायर, ये आएगा माइनस के x minus nine by eight का whole square d x. Formula बता चुके हैं वन अपॉन, फार्मूला क्या बता चुके हैं, फार्मूला बताया है one upon under root a square minus x square का होता है sine inverse x upon a plus c, तो ये वही लगेगा, ए की जगह नाइन बाई एट है, एक्स की जगह पर ये दे रहा है, तो बाहर है एक बटे दो, ये साइन इनवर्स एक्स, एक्स की जगह पे रखेंगे x minus nine by eight और नीचे भी क्या लिखेंगे nine by eight plus c, ये आ जाएगा one upon two sine inverse, ऊपर एट एल सी एम लेंगे तो एट का इसमें गुणा होगा एट एक्स माइनस नाइन, नीचे नाइन बाई एट और प्लस के सी, एट से eight cancel, one by two sine inverse eight x minus nine upon nine और प्लस सी। ये हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का आंसर। और इस प्रकार जो एक्सरसाइज आपकी सेवन पॉइंट फोर थी वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। नेक्स्ट वीडियो में सेवन पॉइंट फाइव के साथ हम लोग फिर से हाजिर होंगे।